नमस्कार, स्वागत है आपका News29India में। मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। राज्यसभा में बुधवार को इकसठ नए सांसदों का शपथ ग्रहण कार्यक्रम आयोजित हुआ, जिसमें कांग्रेस से भाजपा में आए ज्योतिरादित्य सिंधिया, कांग्रेस के मल्लिकार्जुन खड़गे, राकांपा के शरद पवार समेत कई नेता शपथ ले चुके हैं। इकसठ में से तिरालीस सदस्य पहली बार राज्यसभा पहुंचे हैं। अब सदन में भाजपा सांसद पचहत्तर से बढ़कर छियासी हो गए हैं। संसद का सत्र चालू नहीं होने की स्थिति में आमतौर पर शपथ सभापति के कक्ष में होती है, लेकिन पहली बार हाउस चैम्बर में हुई। शपथ के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा गया। हर सदस्य को सिर्फ एक गेस्ट साथ लाने की परमिशन थी। जो सदस्य किसी वजह से आज नहीं पहुंचे, उन्हें मानसून सत्र में शपथ दिलवाई जाएगी। कोरोना के बीच संसद की स्टैंडिंग कमेटीज की बैठकें शुरू होने की वजह से राज्यसभा सभापति एम वेंकैया नायडू ने नए सदस्यों को शपथ दिलाने का फैसला लिया था। शपथ लिए बिना नए सदस्य बैठकों में शामिल नहीं हो सकते हैं। इन चुनाव में भाजपा को आठ और कांग्रेस को चार सीटें मिली। पिछली बार इन उन्नीस सीटों में से भाजपा के पास नौ और कांग्रेस के पास छह सीटें थी, यानी इस बार भाजपा को एक और कांग्रेस को दो सीटों का नुकसान हुआ। भाजपा की भले ही राज्यसभा की एक सीट घट गई, लेकिन उसके नेतृत्व वाली एनडीए को इस चुनाव से कोई नुकसान होता नहीं दिखा। राज्यसभा की इन उन्नीस सीटों में से एनडीए ने पिछली बार दस सीटें जीती थी। इस बार भी भाजपा को आठ और एनडीए एमएनएफ को एक एक सीट मिली। इस तरह दस सीटों का एनडीए का आंकड़ा बरकरार रहा। उधर यूपीए को
मध्य प्रदेश श्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया।
Please, please.
मैं ज्योतिरादित्य माधवराव सिंधिया, जो राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद में को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों को कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
तो आप देखते रहिए News29India, एक देश सारे प्रदेश।